एक बार की बात है विश्वनाद पेशे से एक किसान होता है लेकिन कुछ सालों से फसल अच्छी नहीं होने के कारण उसे बहुत ही नुकसान होता है और वो करजे में बुरी तरह से डूब जाता है शर्मिला कहती है आप चिंता मत कीजी प्रमोद गया है न शहर कुछ न कुछ अच्छी कपर जरूर लाएगा तब ही प्रमोद भी आ जाता है विश्वनाद कहता है बेटा प्रमोद कितना मिलाओ फसल का प्रमोद कहता है क्या पता है बाबा बाजार बहुत ही मन्दा चल रहा है इतने पैसे से ये साल तो निकलना बहुत मुस्किल है, सब खाना खाकर सू जाते हैं, लेकिन विश्वनात को रात भर नीद नहीं आती, अगले दिन एक सेट, विश्वनात के घर अपने करजे के पैसे लेने आता है, सेट कहता है, विश्वनात, तुमने आज का तारीक दिया था पैसे लोट आने का, मैं भाभी जी का जेवर भी अपने साथ ही लेकर आया हूँ, आज तो मैं अपने पैसे लेकर ही जाऊंगा, तो विश्वनात कहता है, सेट जी, इतने पैसे तो इकठा नहीं हो पाए है, कुछ समय और दे दो, तो सेट कहता है, विश्वनात मेरा भी तो पैसा लगा हुआ है अब और समय नहीं दे सकता पैसे नहीं है तो जाओ डूब मरो कहीं लेकिन अब ये बहाने बनाना छोड़ो भाई तो शर्मिला कहती है सेट जी आप ये जेवर रख लो और इसके पूरे पैसे जो भी बनते हैं वो दे दो सेट कहता है देखो आपके गहने पुराने डिजाइन के है और मुझे इसे साफ करवाना होगा नई डिजाइन लगानी होगी तब जाकर बाजार में कोई लेगा मैं इसके ज्यादा से ज्यादा दो हजार और दे सकता हूँ शर्मिला कहती है ठीक है शाम के समय विश्वनाद जंगल की तरफ लकडियां काटने चला जाता है तब कि अचानक विश्वनाद पर कुछ जंगली जानवर हमला बोल देते हैं और अचानक एक लड़की आती है विश्वनाद की जानवर जाती है और घायल विश्वनाद को उनके घर तक सही सलामत छोड़ दी अपने पती को खायल अवस्था में देख शर्मिला रोने लगती है तभी गाओ का एक आदमी कहता है इस लड़की ने तो बड़ी बहादूरी से उन जंगली जानवरों का सामना करके विश्वनात की जान बचाई है शर्मिला उस लड़की क देखती है और पूछती है क्या नाम है बेटी तुम्हारा और तुम किस गाओं से हो लड़की कहती है मेरा मेरा वो मेरा नाम नगमा है मेरा कोई नहीं है इस दुनिया में इस गाओं से उस गाओं घूंगती रहती हूं शर्मिला कहती है तुमने मेरा सुहाग बचाया है मग पिर मेरे पास तुमको देने के लिए कुछ नहीं है लड़की कहती है यह नहीं माजी मुझे कुछ नहीं चाहिए मैं चलती हूँ और नगमा जाने लगती है तभी विश्वनात कहता है रुको अब तुम अकेली नहीं हो मैं अपने बेटे प्रमोत की शादी तुमसे करूँग और अब तुम हमारे घर की बहु बनोगी और हमारे साथ ही रहोगी कुछ ही दिनों में नगमा और प्रमोत की शादी हो जाती है शादी के दूसरे दिन ही नगमा खेत जाकर कुछ सबजियां लगाती है प्रमोत कहता है अरे तुम ये सबजियां यहां क्यों लगा रही हो ये सक्त बंजर जमीन है यहां तो कोई पौधा नहीं उगता अब से यहां अच्छी फसल होगेगी आप देखते जाएए प्रमोद कहता है लेकिन यह सबजिया तो यहां पहले कभी नहीं लगाई गई आप बस देखते जाएए इस नागिन मेरा मतलब है नगमा के हाथों का कमाल थोड़े दिनों बाद वो बंजर खेट पूरी तरह से हरे भरे फसलों से लहला हाने लगता है यह अजुबा चमतकार देखकर सारा गाउं हरान रह जाता है और अब रोजाना प्रमोध सबजियां लेकर बाजार जाता और सारी सबजियां बिग जाती थी धीरे धीरे घर की स्थिती भी सुधरने लगती है और दो साल देखते ही देखते पार हो जाते हैं तब विश्वनात का घर भी बड़ा बन जाता है पूरा परिवार अच्छे से रहने लगता है यह चमतकार देखकर अब सारा गाउं हैरान रह जाता है और अब पूरे गाउंवाले अपने खेत में पहला बीज नगमा के हाथों से ही लगवाते जिससे पूरे गाउं की बंजर जमीनों में भी खेती हरी भरी होने लगे और गाउंवालों की भी तरक्की होने लगती है गावाले नगमा को बहुत मानते थे एक दिन एक साधू महाराज उस गाव में आते हैं सारे गावाले उनसे आशिरवार लेने जाते हैं मुरारी लाल कहता है पहले तो इतने बुरे दिन चल रहे थे विश्वनाद की बहु जब से आई है पूरे गाउ के स्थिति सुधर गई है ये बात सुनकर उस साधू को हैरानी और उस लड़की की चमतकरी शक्तियों पर शक होता है साधू महाराज कहते हैं मुझे उस लड़की से मिलना है सारे गाउवाले साधू महराज के साथ विश्वनात के घर पहुंचते हैं गाउवाले कहते हैं विश्वनात जी अरे ओ विश्वनात जी देखिया आपके द्वार पर कौन आया है साधू महराज खुद चल कर आये हैं विश्वनात कहता है शर्मिला, नगमा, तनिक कुर्सी तो लगाओ, बाहर साधू महराज आए नगमा ये सुनकर खबरा जाती है विश्वनात के बहुत बुलाने पर नगमा साधू महराज के पास जाती है गाउवाले कहते हैं साधू महराज यही है नगमा साधु महराज कहते हैं आओ बेटी, मुझे अपना चमतकारी हाथ तो दिखाओ जिसके गुणगान सारा गाउं कर रहा है नगमा साधु महराज को अपना हाथ दिखाती है साधु महराज नगमा के हथेली पर एक तावीज रखकर जोर जोर से मंत्र बोलने लगते हैं जिससे नगमा चट पटाने लगती है नगमा धीरे धीरे अपना रूप बदलने लगती है और एक नागिन बन जाती है साधु महराज कहते हैं मैं इसकी चर्चा सुनते ही समझ गया था कि ये कोई साधारन मानों नहीं हो सकती ये सारे गाउं को धोका दे रही थी साधु माराज नगमा को एक जोले में बंद करने लगते हैं तभी प्रमोद कहता है छोड़ो मेरी नगमा को इसने मुझे कोई धोका नहीं दिया है इसने शाधी के अगले दिन ही मुझे सारी सच्चाई बता दी थी आज तक इसके या रहने से सब का भला ही हुआ है अगर ये नागिन है भी तो मुझे कोई दिक्कत नहीं है लेकिन वो ढोंगी साधू नगमा की इच्छाधारी मनी हासिल करना चाहता था साधू महाराज कहता है अगर किसे ने मुझे रोकने की कोशिश की तो मैं उसकी जान ले लूँगा साधू महाराज वहां से नागिन का पूछ पकड़ कर जाने लगते हैं प्रमोद उसे रोकने की पूरी कोशिश करता है साधू महाराज उसकी तरफ एक छूरी फेकते हैं नगमा इंसानी रूप में आकर प्रमोद के आगे खड़ी हो जाती है और वो छूरी उसको लग जाती है और नगमा उस साधू महाराज को डस लेती है मरते हुए नगमा प्रमोद को नागमनी का पता बताती है और नगमा का शरीर वहाँ से अचानक गाय भूजाता है उसके बाद सारा गाउं नगमा की नागमनी को शिव मंदिर में धारण कर उसकी पूजा करते हैं और उस मनी के चमतकार से वो गाउं हमेशा खुशहाल रहने लगता है एक बार की बात है अमित सिंग एक पुलिस ओफिसर था जो शहर के एक ठाने में पोस्टेड था लेकिन वहां के कुछ अधिकारियों ने उसकी पोस्टिंग देवपुरी गाउं के पारसगड ठाने में कर दी थी जिस बात से अमित थोड़ा चिंता में डूब गया था वो घर आया तो उसे परिशान देखकर उसकी पत्नी सुधा बोली क्या बात है जी आप इतने परिशान क्यों है हमें कल सुभा ही पारसगड निकलना है मेरी पोस्टिंग वहां कर दी गई है अच्छा तो ये बात है तुम नहीं जानती ये पारसगड बड़ी ही विचित्र जगे है वहां आए दिन नजीबों गरीब घटनाए होती रहती है तो आप इस बात से परिशान है? नहीं मैं सोच रहा हूँ कि वहां हमारी मुनिया की पढ़ाई का क्या होगा वहां पढ़ाई और रहन सहन की कोई खास सुविधाएं भी नहीं है अगली सुभा ही अमित अपने परिवार के संग पारसगड थाने के लिए निकल गया कुछ देर बाद वो उस गाओं में पहुँचा अमित को एक छोटा सा सरकारी कमरा दिया गया था कुछ देर आराम करने के बाद अमित थाने के लिए निकल गया थाने में उसने देखा कि सब कुछ कबाड़ खाने जैसा है जैसे उस थाने में कोई कभी आता ही ना हो बस एक बूढ़ा हवलदार और दो तीन कह दी थे अमीत ने सक्त रवया दिखाते हुए फॉरन थाने की हालात को साफ सुथरा करनी के लिए कहा और अपनी कुरसी पर जाकर बैड़ गया वो बैठा कुछ फाइल देखी रहा था कि तभी गाओं का एक पोस्टमेन आया और अमीत को एक लिफाफा दिया और वहां से चला गया अमीत ने लिफाफा खुला तो वो हैरान रहे गया उसमें किसी औरत की कटी हुई दो उंगलियां थी और उंगली में एक अंगुटी ये देखकर अमीत के पसी ने छूट गए उसने पोस्टमेन को रोकने की कोशिश की लेकिन वो तो जा चुका था अमीत इस सच का पता लगाने के बारे में सोचने लगा तभी हवलदार एक चौर को पकड़ कर लाया हवलदार उसे लॉक अप में डालने लगा तो चौर जोर जोर से कहने लगा नहीं हुजूर इस वाले लॉक अप में नहीं इसमें कजरी की रूह कैद है मुझे काले पानी की सजा मन्जूर है लेकिन इस लॉक अप में रहना नहीं है मुझे मुझे पर रहम करो चोर की बात सुनकर अमित धरान रहे गया चोर को दूसरे लॉक अप में डाल दिया गया थोड़ी दिर बाद अमित के फोन की घंटी बची और अमित ने फोन उठाया और कहा हेलो, कौन? तो दूसरी तरव से बस एक औरत के चीखने की और सिसक सिसक कर रोनी की आवाज आ रही थी अब बार बार घंटी बचती रही और अमित फोन उठाता रहा और उसे वही आवाजें सुनाई देने लगी अमित अब पूरी तरह से परिशान हो चुका था उसे कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर ये सब हो क्या रहा है तेर रात वो अपनी घर पर पहुंचा और घर पहुंचते ही थोड़ी दिर बाद फिर से उसके घर की फोन की घंटी बची उसने फोन उठाया तो फिर उसी ये औरत के रोनी की आबाज आ रही थी जो कुछ बोल नहीं रही थी इस बात से ख़लाया हुआ अमित नाहाद भर सो नहीं पाया और जब अगली सुहा हवलदार अमित के घर आया तो उसने देखा कि वहाँ ताला लगा हुआ है इस बात से वो बहुत खुश हुआ कि साहब तो दो दिन में ही चले गए उसने ये बात सबको बताई और थाने पहुँचा अब थाने में सरपंच, हवलदार, मुर्दे गाडने वाला और कजरी सभी एक साथ बैठकर इस बात का जश्न मना रही थे देखा हमारी अवाज का जादू हुजूर, बाकियों की तरह इस दरोगा को भी हमने एक दिन में भागा दिया अब हम सब अपना अपना धन्दा इस गाओ में आसानी से कर सकते हैं यहाँ अपसे कोई भी पुलिस वाला आने की जुर्द नहीं करेगा हाँ, यह बात तो सही कहीं तुमने कजरी तभी हबलदार की बोलती बंद हो गए क्योंकि पीछे इंस्पेक्टर अमित अपनी वर्दी में खड़ा ये सारी बाते सुन रहा था अमित को देखकर सारी लोग हैरान रह गए लेकिन यह सब होनहार अमित की चाल थी इन चारों की सच्चाई सामने लाने के लिए जिन्होंने गाउ में जूटी अफवाहों से दहशत बना कर रखी थी इसी के पीछे वो अपना गैर कानूनी धंदा करते आ रही थी अमित ने चारों को हवालात में बंद कर दिया और सभी को अच्छे से सबक सिखाया और अब भोले भाले लोगों का वो गाउ उन चारों के भैसे मुक्त हो चुका था अमित ने गाउं का विकास करने के लिए अपने अधिकारियों से बात की और इस बात के लिए अमित को पुरस्कृत भी किया गया और इस बात से अमित और उसका पूरा परिवार बहुत ही खुश था तो दोस्तों ऐसी ही मज़िदार कहानिया देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मद भूलिए तो फिर मिलते हैं एक नई कहानी के साथ